Hello friends, ہم हैं दुबाइ में और आज हम ट्राइ करेंगे I Fly, हम नहीं, आज मन्षि कही ट्राइ करेकी, यह I Fly, मानलो जैसे हम स्काइडाइविंग नहीं करते, बस वैसा ही कुछ होता है, चलिए ê अज हम स्काइडाइविंग का एक्सपिरियम्स लेते हैं, यहां दुबाइ में टिकेट बुक करने के बाद थोड़ी गवराहट से हो रही है वंशिका को यह यहां पर इस टैनल के अंदर होगा और जैसे स्काइडाइब करते हैं वैसा ही लेकिए इंसाइड स्काइडाइविंग यहां दो टैनल्स हैं एक यह वाला और दूसरा यह वाला हमें पता नहीं कौ कपड़े पहनने हैं जो युनिफॉर्म वह अलॉट करते हैं वह वाले ही कपड़ों के उपर ही पहन सकते हैं और उसके बाद कुछ दूसरे एकसेसरी देंगे वह लेंगे हम रडी होने के बाद हमें एक ट्रेनिंग शेशन लेना है जो पूरे बैच है वो उन सब स्टुडेंस को पहले बाल में कुछ कलीप स्वेप्स कुछ जो भी कुछ है सब निकाल देना है क्योंकि यह लगना जाए इन फैक्ट कान के यह रिंग निकालने के लिए बोलती है थे और बाद में यह यह प्लग्स लगा रहे हैं झाल में लगने पहा हैं कि अजय क्मुर्णा बाद में यह पूर्णा के रहे हैं जय को अच्स बाद करेंवार रहे हैं तो 15-20 मिनिट के बाद वंशिका का टर्न आ गया था ये टरनल में जाके जो यहां आइफ्लाई एक्सपीरियंस करने का यहां पर बच्चे भी थे चार या पाँच बच्चे थे और अदल्स पी थे ऐसे कोई एज लिमिट नहीं है इसे भी delivery करके हैं जिसरे भी करना थे Microsoft उछ या नेख्स टाइं क्ने नीच्छ टैम हम ढ़ Ir Spring करेंगे पहले मुणिका को देख लेते हैं सो पौजिशन बता दी कैसे करना है उसके पाद यह लेकर वड़ेंगे उपर झाल झाल अब बिल्कुल छोड़ दिया और अपने आपी वो फ्लाई कर रही है यह सब पोजीशन होती है ना कि पैर पीछे रखने के हाथ आगे रखने के बॉड़ी वेट सांटर में होना चाहिए वो सब ही दिखा रहे हैं और सिखा रहे हैं अब उपर जाने जाना है ऐसा बता रहे हैं वो देकर डायरेक्ट शूट अप होगा उपर तक और यह मॉल है सिटी सेंटर मर्दीफ में और यह शेक मोहमद बीन जाइद रोड पर ही है इसका एक्सपिरियंस लेना एक बार तो बनता ही है और अगर आपको स्काइडाविंग करने का शौक है तो तो यह जरूर करना चाहिए क्योंकि आपको पता लग जाएगा कि exactly क्या होता है एकदम से आप हवा में उड़ने लगते हो तो कैसा महसूस होता है सो मेरी जाप से बहुत अच्छा है लेकिन मेरी तो हिमत नहीं होती और नहीं मुझे कभी स्काइडाविंग करनी है अपनी जिंदगी में पर बच्चों को बड़ा शौक होता है सो इसके दिए मलशी का जीदी जरूर करेगी एक दिन स्काइडाविंग ये करने के बाद हमने ये ऑनलाइन ही बुक कर ली थी टिकेट इसके वैसी ये बैचेज में होता है और डिफरेंट डिफरेंट बैच डिफरेंट टाइम पर होते हैं एक घंते का एक बैच है और डो जिसके चालू होने के इन-बिट्विन ये बंद भी रहता है कुछ 15 या 20 मिनिट और हमने पे किये थी इसके लिए 160 दिरान पर नॉर्मली ये डिफर होंगे अलग-अलग प्राइज होते हैं और डॉलर में चलिए तो आपको 50 डॉलर से लेकर 100 डॉलर के बीच का सेशन मिल ज होते हैं तो हमारे इसे में अप्रॉक्सिमेटली 15 मीट से आते हैं